नमस्ते छात्रों, YouTube channel India old age में आपका स्वागत है। देखिए छात्रों, इस वीडियो में हम ब्राह्मण ग्रंथों के बारे में पढ़ेंगे। तो देखिएगा, वेदों के बारे में, आरण्यकों के बारे में, वेदांगों के बारे में हमने पहले पढ़ लिया है, तो पहले वाले वीडियोज को आप देखिएगा और वेदों के बारे में जानकारी प्राप्त करिएगा। इस वीडियो में हम ब्राह्मण ग्रंथों के बारे में पढ़ेंगे और यह सब देखने से पहले आप हमारे YouTube channel India old age को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें ताकि आपको नई नई इन्फॉर्मेशन प्राप्त हो सके। तो देखिए, पढ़ते हैं ब्राह्मण ग्रंथ। तो देखिएगा छात्रों, ब्राह्मण ग्रंथ यानी सत्य ज्ञान ग्रंथ अर्थात वेदों के कई सूक्तों या मंत्रों का अर्थ करने में सहायक सहायता प्रदान करने वाले ग्रंथ ब्राह्मण ग्रंथ कहलाते हैं। वेदों में देवताओं के सूक्त हैं जिनको वस्तु, व्यक्ति नाम या आध्यात्मिक मानसिक शक्ति मानकर के कई व्याख्यान बनाए गए हैं और ब्राह्मण ग्रंथ वो इन्हीं में इन्हीं में ब्राह्मण ग्रंथ वो इन्हें समझने में हमारी मदद करते हैं। अर्थात हम कह सकते हैं कि ब्राह्मण ग्रंथ हैं वो वेदों में कही गई बात को सरलता से हमें बताने में सहायता प्रदान करते हैं। ठीक है, तो देखिएगा ब्राह्मण ग्रंथ। ब्राह्मण ग्रंथ यज्ञों तथा कर्मकांडों के विधान और इनकी क्रियाओं को समझने के लिएआवश्यक होते हैं। इनकी भाषा वैदिक संस्कृत है। ब्रह्म शब्द का शाब्दिक अर्थ है यज्ञ, अर्थात यज्ञ के विषयों का अच्छी तरह से प्रतिपादन करने वाले ग्रंथ। ये ग्रंथ गद्य में लिखे गए हैं। ठीक है ना, ब्राह्मण ग्रंथ हैं वो गद्य में लिखे गए हैं। इनमें उत्तरकालीन समाज एवं संस्कृति के संबंध का ज्ञान मिलता है। इनमें यज्ञों के आनुष्ठानिक महत्व का उल्लेख भी है। सभी ब्राह्मणों में मोक्ष प्राप्ति के लिए यज्ञ पर बल दिया गया है। ठीक है, तो जित जो भी वेद हैं, प्रत्येक वेद का अपना अपना ब्राह्मण था और इन सब में वेदों को समझने के लिए बातें कही गई हैं और ये कर्मकांडीय ग्रंथ हैं। प्रत्येक वेद के अपने अपने ब्राह्मण ग्रंथ होते हैं। ठीक है, तो देखिएगा ऋग्वेद के ब्राह्मण ग्रंथ कौन कौन से हैं, कई बार एग्जाम में पूछ लेते हैं तो आप इसको अच्छे से पढ़िएगा। ऋग्वेद के ब्राह्मण ग्रंथ ऐतरेय ब्राह्मण, कौषीतकि ब्राह्मण। तो ऋग्वेद के दो ब्राह्मण ग्रंथ हैं, कौन कौन से? ऐतरेय और कौषीतकि ब्राह्मण। कौषीतकि ब्राह्मण को शाखायन भी कहा गया है। ठीक है, ऐतरेय ब्राह्मण, इसमें राज्याभिषेक के नियम दिए गए हैं। तो ऋग्वेद के ब्राह्मण ग्रंथ कौन से हैं? ऐतरेय ब्राह्मण, कौषीतकि ब्राह्मण या फिर शाखायन ब्राह्मण। सामवेद, सामवेद के ब्राह्मण ग्रंथ कौन से हैं? प्रौढ़, जिसे पंचविश भी कहा गया है।
और जिसे तांडव भी कहा गया है, ठीक है। तो प्रौढ़, पंचविश ब्राह्मण ग्रंथ, ठीक है। तो प्रौढ़ को पंचविश और तांडव ब्राह्मण ग्रंथ भी कहा गया है। षडविश ब्राह्मण ग्रंथ, आर्षेय ब्राह्मण ग्रंथ, मंत्र ब्राह्मण अर्थात छान्दोग्य ब्राह्मण ग्रंथ और जैमिनीय ब्राह्मण। तो सामवेद के ब्राह्मण ग्रंथ कौन से हैं? प्रौढ़, षडविश, आर्षेय, मंत्र और जैमिनीय ब्राह्मण, ठीक है। तो जो मंत्र ब्राह्मण है उसको छान्दोग्य भी कहा गया है। छान्दोग्य ब्राह्मण में जन्म, विवाह से संबंधित यज्ञों एवं कर्मकांडों का उल्लेख मिलता है। अगला वेद है यजुर्वेद। यजुर्वेद के ब्राह्मण ग्रंथ कौन से हैं? शतपथ ब्राह्मण, तैत्तिरीय ब्राह्मण, मैत्रायणी ब्राह्मण, कठ ब्राह्मण और कपिष्ठल ब्राह्मण। अब देखिएगा यजुर्वेद है, इसके दो भाग थे। यजुर्वेद को दो भागों में बांटा गया। कौन कौन से यजुर्वेद? शुक्ल यजुर्वेद, कृष्ण यजुर्वेद। अब देखिएगा अलग अलग यदि एग्जाम में पूछे कि भाई शुक्ल यजुर्वेद है उसका ब्राह्मण ग्रंथ बताइए, तो होगा शतपथ ब्राह्मण। कृष्ण यजुर्वेद के ब्राह्मण ग्रंथ तैत्तिरीय ब्राह्मण, मैत्रायणी ब्राह्मण, कठ ब्राह्मण और कपिष्ठल ब्राह्मण, ठीक है। उसके बाद आता है आपका अथर्ववेद। तो अथर्ववेद का एक ब्राह्मण ग्रंथ है वो है गोपथ, जिसे पिपलाद भी कहा गया है। तो अथर्ववेद का ब्राह्मण ग्रंथ है गोपथ ब्राह्मण, गो, गोपथ ब्राह्मण ग्रंथ या पिपलाद ग्रामण ब्राह्मण ग्रंथ। तो देखिएगा छात्रों, इस वीडियो में हमने सभी वेदों के ब्राह्मण ग्रंथों के बारे में पढ़ा। ये वीडियो छोटा जरूर है लेकिन इम्पोर्टेंट बहुत है, क्योंकि एक नए क्वेश्चन आपको अवश्य अवश्य ही एग्जाम में पूछा जाता है। तो इस वीडियो को आप अच्छे से ध्यान से देखिएगा, आपको आपके ब्राह्मण ग्रंथ कभी भी गलत नहीं होंगे। धन्यवाद।